पेट्रॉलियम ऐसे प्राक्रतिक संसादन है जिनका उपियोग समय के साथ बदलता जा रहा है। कोयला का उपियोग पहले रेल गाड़ी में किया जाता था, अब जल याज, वायू याज, सब पेट्रोल और डीजल से चलाए जाते हैं। पेट्रोल और डीजल पेट्रोलियम से ही पाए गए हैं। चलो, अब हम कोईला और पेट्रोलियम के अधिक गुरों पर विचार करें। प्राक्रतिक संसादनों के दो लापकरूप अक्षय प्राक्रतिक संसादन तता समाप्त होने वाले प्राक्रतिक संसादन अक्षय प्राक्रतिक संसादन वह होते हैं जो संसार में असीमित मातर में प्रस्तत होते हैं और इनका मनुष्य की क्रियाँ के कारण समाफ्त होना असंभव है इनके कोछ अदारण है जल, बायू, सूर्य, आधी समाफ्त होने वाले प्राक्रतिक संसादन वह होते हैं जो संसार में सीमत मात्र में प्रस्तोत होते हैं और मनुष्य के कारण इनका समाथ होने की संभवता है जैसे की वन पेट्रोलियम आदी कोईला कटोर और काला रंग का होता है कोईला का उपयोग हम खाना पकाने में और विद्यूद बनाने में करते है कोईला को जीवाश्म इदम भी करला जाता है क्योंकि वो भी वनस्पती के अवसेशों से बदा हुआ है करीब तीन सो मिलियन वर्ष पहले जब धर्ती पे गने गने पेड़ पौदे हुगते थे तब इन वनस्पती के मृत्यों के पस्चाथ उनका ढेट बदता गया और नीचे पड़े मृत्वनस्पती पे दबाव बढ़ता गया इस उच्चताप और दबाव के कारण वे कोईला में परिवर्टित हो गए और इसे कारवनी करण करलाया जाता है कोप कारवन का सबसे शुद्रूप है कोप एक कठोद, संरंद्र और काला का दात है कोप का उपयोग बहुत से दातों के निश्करशन में किया जाता है और अग्यूगिक के निर्मान में भी कोल्तार कोल्तार एक अपरिय गंदवाला काला गाड़ा है जो लगबख 200 पदार्थों का मिश्रण है कोल्तार से प्राप्त पदार का उपयोग विभिन्ज शेत्र में किया जाता है कोईला गैस और पेट्रोलियम कोईले के प्राक्रमन द्वारा कोग बनाते समय कोईला गयस प्राक्त होता है इसका उप्योग रोशनी के बजाए उश्म के सरोत्र में हो रहा है पेट्रो और डीजल पेट्रोलियम से ही पाए गए है पेट्रोलियम का निर्मान बिलकुल कोईले के सामान है लेकिन इसका निर्मान समुद्र में रहने वाले जीवों से हुआ था यानि कि कई लाखों वर्ष पहले जब समुद्र में रहने वाले जीवों की मृत्यू होती थी तब वे धर्ती में जाकर दब जाते और उसी उच्टाप और दबाओ के कारण वे पेट्रोलियम में परिवर्तित हो जाते पेट्रोलियम के परिश्करण पेट्रोलियम गहरे रंका तेरिय द्रव है पेट्रोलियम का वंद बड़ा ये अप्रिय होता है और पेट्रोलियम विविन्द संगटनों से बना हुआ है पेट्रोलियम के विविन्द प्रवजों को प्रितिक करना पेट्रोलियम परिश्करन करा जाता है पेट्रोलियम के कुछ प्रवाजों है पेट्रोल, बीजल, सीएजी, आदि प्राक्रितिक ग्यास प्राक्रितिक ग्यास एक बहुत ही मुटवफूल जीवाशम इधन है क्योंकि इसका परीज़ वहन पाइपो द्वारा सर्वता पूरवफ हो जाता है और तो और प्रक्रेटिक ग्यास लापूरवक इसलिए है क्योंकि इसका प्रयोग करने पर बायू का प्रदूर्शन भी कम किया जा सकता है प्रक्रितिक ग्यास का उप्योग प्रारंबिक बदात के रूप में बहुत से रसायनों और औरवनकों के निर्मान में हिया जाता है कोईला और पेट्रोलियंद जैसे कुछ प्राक्रितिक संताजन सीमित होते हैं क्योंकि इन्हें बन्ने में काफी लाखों वर्ष लग जाते हैं किन्तु मनुष्य जिस रफ्ता से इनका उप्योग कर रहा है वे कुछ ही सौवर्ष में समाप्त हो जाएंगे इसलिए हमें इनका बचाव शुरू कर लेना चाहिए बचाव करने के लिए हमें पहले तो गाड़ी को समान और मध्यम रखता से चलाना होगा दूसरा तायरों का दब सही रखना होगा और तीसरा गाड़ी का नियमित रख रखाव सुनिश्चित करना होगा धन्यावाद आशा है कि आपने प्राकृतिक संसादनों का मवत्व पूरी तरह से समझ दिया होगा और तो और यह भी जान गया होगा कि निकट भविश्य में स्पीमित संसादन पूरी तरह से समझ दिया होगा I'll show you I'll show you